हे गाइस, देखो कभी-कभी क्या होता है कि अच्छे स्टॉक्स में भी गिरावट देखने को मिलता है, बिल्कुल मिलता है कि नहीं मिलता है, मिलता है। और कभी-कभी क्या होता है कि लोग डर के बेच देते हैं, हालांकि अच्छा है फिर भी बेच देते हैं क्योंकि गिरावट है। गिरावट में मतलब कभी-कभी क्या होता है ना कि मतलब बहुत ज़्यादा डर लगता है या लोगों को लगता है कि भाई अब तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। और मैं आईटी सेक्टर के बारे में बात कर रहा हूँ। आईटी सेक्टर में बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो ऑलरेडी गिरावट में देखने को मिल रहे हैं। अभी देखोगे तो ध्यान से देखिएगा, आज के डेट में निफ्टी में भी गिरावट देखने को मिला, मिला कि नहीं मिला? मिला है। पिछले पाँच दिनों से भी निफ्टी में गिरावट देखने को मिला, बिल्कुल। अब आ जाते हैं स्टॉक के ऊपर, तो मैं बात कर रहा हूँ Birlasoft लिमिटेड के बारे में। किसके बारे में? Birlasoft लिमिटेड के बारे में। तो आज के रेट में यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिला है। पिछले एक महीने की बात कर लेते हैं तो थोड़ा बहुत पॉजिटिव है, लेकिन अब बात कर लेते हैं पिछले एक साल से, तो एक साल में देखो तो छः सौ रुपये का शेयर सीधा तीन सौ रुपये, तीन सौ रुपये से भी नीचे चला गया था। मतलब ध्यान से अगर आप देखो तो आराम से फिफ्टी परसेंट का गिरावट तो आप पकड़ लो, इतना ज़्यादा गिरा हुआ पिटा हुआ स्टॉक और मार्केट भी गिर रहा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखने का नज़रिया अगर आप बदल दोगे ना तो आपको अपॉर्चुनिटी दिखेगा। अगर आप देखो, बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि भाई जहाँ अपॉर्चुनिटी होता है थ्रेट होता है, तो कुछ लोग थ्रेट के ऊपर ही फोकस करते हैं, लेकिन कुछ लोग अपॉर्चुनिटी के ऊपर फोकस करते हैं, याद रखिएगा, है कि नहीं है। तो ये स्टॉक्स में अगर आप अपॉर्चुनिटी देखोगे तो काफ़ी अच्छा आपको पैसा भी बन सकता है, मतलब डबल ट्रिपल, मतलब काफ़ी बड़ा रिटर्न भी आपको देखने को मिल सकता है। और गिर रहा है तो गिरने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं। देखो गिरावट भी अच्छी बात होती है, जब गिरेगा तभी तो चीज़ें और सस्ता में मिलेगा, है कि नहीं है। आखिर गवर्नमेंट इंटरेस्ट रेट क्यों बढ़ा रही है, चाहे इंडिया में हो अमेरिका में, क्योंकि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, है कि नहीं, क्योंकि चीज़ें थोड़ी बहुत सस्ती होनी चाहिए इसके लिए। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ Birlasoft लिमिटेड अच्छा स्टॉक है, भले ही यहाँ से 50% गिरा हुआ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और सभी लोग ऐसे स्टॉक्स के बारे में तो बिल्कुल नहीं बताने वाले, और जिस तरीके से ये रिटर्न निकाल के देने वाला है फ्यूचर में, वो बहुत कम ही लोग आपको बताएंगे। अभी फ्यूचर में जब ये स्टॉक भागेगा तो सभी लोग वीडियो बना बना कर बना बना कर बना बना कर बना बना कर बताएंगे आपको। क्यों? क्योंकि भाई जब भी कोई स्टॉक भागता है तो वीडियो तो बनना चाहिए ना, है कि नहीं है। अगर आप समझदार हैं तो पहले ख़रीदने की कोशिश कीजिए, नहीं तो आप बाद में भी देख सकते हो। ये कोई पहली बार गिरावट नहीं है, इसमें कई बार गिरावट हो चुका है, कई बार। स्टार्टिंग से भी यहाँ पे देखोगे तो 80% का गिरावट था, फिर यहाँ पर देखोगे तो 80% का गिरावट था, फिर यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी 50% का गिरावट था, यहाँ पर भी देखोगे तो 62% का गिरावट था, यहाँ पर भी एग्जैक्ट 50% का गिरावट है। गिरावट कहाँ नहीं था, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे स्टॉक तो ऑल टाइम हाई पे खड़ा है, खड़ा है कि नहीं भाई। यहाँ से भी अगर आप देखोगे यहाँ पर तो ऑल टाइम हाई पे ही खड़ा है, है कि नहीं। अगर नीचे से देखते हैं, नीचे जहाँ से गिरा हुआ था स्टॉक, तो भाई इसने जो है छब्बीस हज़ार परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया नीचे से। क्या बुराई है, है कि नहीं। बहुत अच्छा रिटर्न भी है, कंपनी आपको डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा पे करती है। नीचे अगर आप देखोगे हर बार जब भी कंपनी को कुछ भी प्रॉफिट होता है, ये यहाँ नेटवर्क का कुछ प्रॉब्लम है, इस वजह से ये लोग इम्प्रूव करते रहते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, जहाँ तक कि डिविडेंड की बात है तो हर बार डिविडेंड देते रहते हैं, कभी तो बाय बैक भी करते रहते हैं। देख लीजिए, है कि नहीं? Dividend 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 buy back. अगर आप और जाके देखोगे व्यू ऑल में तो कंपनी हर बार आपको डिविडेंड देती है। तो इससे अच्छी चीज़ क्या हो सकती है? रिजल्ट के साथ साथ आपको डिविडेंड भी मिलता है, बाय बैक भी मिलता है, देख लीजिए, है कि नहीं? तो ये हमारे लिए एक अच्छी चीज़ है। कंपनी खुद का शेयर दोबारा खरीद रही है, खुद का शेयर। 1.5% समथिंग आपको कंपनी की तरफ से डिविडेंड मिलता है। प्रमोटर्स के पास अगर आप देखेंगे, पहले मैं आपको क्वार्टर दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए मंथ। प्रमोटर्स के पास पहले जो हिस्सेदारी थी 40%, लेकिन सितंबर में अगर आप देखोगे, सितंबर में तो भाई सितंबर में प्रमोटर्स के पास हो गया है 41.48%। प्रमोटर्स ने यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है। मैंने आपको दिखाया ना कि जब से कंपनी लिस्ट हुई है, कभी कंपनी में 60 70 80 परसेंट का गिरावट एकदम नॉर्मल है, आम बात है, लेकिन लंबे समय में कंपनी आपको अच्छा प्रॉफिट ही निकाल के देती है, चाहे जो भी बोले। लेकिन फॉरेन डोमेस्टिक के पास जो जो भी यहाँ पर है 19% एंड 12% समथिंग, लेकिन बहुत अच्छा एक्सपोजर है दोनों का। पब्लिक के पास देखेंगे तो 25% है, तो इन्हीं लोगों ने जैसे फॉरेन डोमेस्टिक वालों ने थोड़ा बेचा है, चलेगा। कंपनी IT sector में कंपनी काम करती है और पूरी तरीके से कंपनी जो है डेट फ्री है, पूरी तरीके से कंपनी ने अपने आप को जो है डेट फ्री कर लिया है यहाँ पर। तो ये क्या है कि मतलब एक न्यू जनरेशन से आप समझ सकते हो कि अच्छी अच्छी कंपनियों को अगर आप नेक्स्ट जनरेशन के IT sector वाले अगर आप स्टॉक खरीद के रखते हो तो फ्यूचर में काफ़ी अच्छा आपको बेनिफिट भी देखने को मिल सकता है। कंपनी के पास 143 करोड़ का कैश है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। पहले कंपनी के पास 732 करोड़ का कैश था, तो कंपनी ने कहीं ना कहीं इन्वेस्ट किया होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं तो पहले इनका जो शेयर कैपिटल था 37 का था, अभी देखिएगा तो 55 का है। शेयर कैपिटल कांस्टेंट रहता है, लेकिन शेयर कैपिटल कब बढ़ता है? जब कंपनी बाय बैक करती है तो, ठीक है। तो या किसी तरीके से रिपर्चेस वगैरह आप बोल सकते हो। हालांकि कंपनी के पास जो रिजर्व एंड सरप्लस है 1533 करोड़ का, जो कि पहले से बहुत ज़्यादा है। और उसके साथ साथ अगर आप देखोगे तो शॉर्ट टर्म बोरिंग कुछ नहीं है, एकदम जीरो। मैंने बोला ना कि कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है। कंपनी के पास टेंजिबल असेट असेट भी बहुत अच्छा है, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी कंपनी के पास कुछ भी नहीं है। कंपनी के पास कैश फ्लो अच्छा है, ये आप कंपनी का कैश देखकर डिविडेंड देती है कंपनी, वो देखकर ही आप पता लगा सकते हो, ठीक है ना। और कभी-कभी क्या होता है कि जो फॉरेन डोमेस्टिक वाले होते हैं वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा पैसा लगाना स्टार्ट कर देते हैं। कंपनी का नेट प्रॉफिट और मार्जिन दोनों जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंक्रीज हो रहा है और कैश जनरेशन करने की जो एबिलिटी है कंपनी के पास कोर बिजनेस है वो भी काफ़ी अच्छा है। एनुअल नेट प्रॉफिट इंप्रूव हो रहा है यहाँ पर और कंपनी के पास जीरो प्रमोटर प्लेज आपको देखने को मिला है। इंस्टीट्यूशनल वाले हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। फिफ्टी टू वीक हाई था स्टॉक, अभी थोड़ी बहुत लो में आ चुका है।
तो ये सारी चीज़ें हैं, स्टॉक के बारे में और जानकारी ले सकते हैं। तो जितने भी एक्सपर्ट हैं, एक्सपर्ट का क्या मानना है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक्सपर्ट का मानना है यहाँ पर कि भाई दो जितने लोगों ने रिकमेंडेशन दिया है, देखो हमारे तरफ से कोई रिकमेंडेशन या एडवाइस वगैरह नहीं दिया जाता, ये केवल एक नॉलेज पर्पज़ की तरफ से आपको बताया जाता है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो लोगों ने बोला कि ख़रीदना है और छः लोगों ने बोला कि होल्ड कीजिए, बाकी यहाँ पर छः लोगों ने बोला कि भाई सिक्स लोगों ने बोला कि सेल कीजिए करके। IT index अभी डाउन है, बड़े बड़े जो IT company है वो नहीं चल पाए हैं, तो अभी थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो IT कंपनियों को तकलीफ होगा। तो मेरे हिसाब से कोई बात नहीं, हम वेट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छी कंपनी को ढूंढो और ढूंढ के अपने लिस्ट में शामिल करके रखो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।